आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार। समाचारों में सब समाचारों के साथ मैं राशिद अहमद खान। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने एशियाई खेलों में भाग लेने वाले खिलाड़ियों से की मुलाकात, कहा, जो आज तक नहीं हुआ, वो आपने संभव कर दिखाया। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने कहा, आचार संहिता का सख्ती से होगा पालन। श्राद्ध पक्ष के बाद आएगी कांग्रेस की पहली सूची और विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस पर प्रदेश में हुए जागरूकता कार्यक्रम सकारात्मक बदलाव पर दिया गया ज़ोर। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि एशियाई खेलों में भारतीय एथलीटों का उत्कृष्ट प्रदर्शन उनकी सच्ची खेल भावना का बेहतरीन उदाहरण है। आज नईदिल्ली में एशियाई खेलों में हिस्सा लेने वाले भारतीय खिलाड़ियों के दल से बातचीत करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि खिलाड़ियों की कड़ी मेहनत और उपलब्धियों से पूरे देश में जश्न का माहौल है। उन्होंने कहा कि यह एशियाई खेलों में भारत का अब तक का सब सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारतीय खिलाड़ियों ने इतिहास रचा है और मुझे इस बात की खुशी है कि हम सही रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि इन खिलाड़ियों ने आने वाली पीढ़ियों का मार्ग प्रशस्त किया है। एशियाई खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन से ओलंपिक में हमारे एथलीटों का आत्मविश्वास बढ़ेगा। एशियाई खेलों में महिला एथलीटों के प्रदर्शन की सराहना करते हुए श्री मोदी ने कहा कि भारत की नारी शक्ति ने अनुकरणीय प्रदर्शन किया है।
मुझे इस बात का भी गर्व है कि हमारी नारी शक्ति ने इन खेलों में जबरदस्त प्रदर्शन किया। जिस जज्बे के साथ हमारी महिला खिलाड़ियों ने अपना प्रदर्शन किया, वो बताता है कि भारत की बेटियों का सामर्थ्य क्या है। भारत ने एशियन गेम्स में जितने मेडल जीते हैं, उनमें से आधे से ज्यादा हमारी फीमेल एथलीट्स ने जीते हैं। बल्कि इस ऐतिहासिक सफलता का शुभारंभ भी हमारी महिला क्रिकेट टीम ने ही किया था। बॉक्सिंग में बेटियों ने सबसे ज्यादा मेडल जीते। ट्रैक एंड फील्ड्स में तो ऐसा लग रहा था कि जैसे हमारी बेटियां सबसे आगे निकलने के लिए ही उतरी हैं, वो जैसे तय करके आई है। भारत की बेटियां नंबर वन से कम में मानने को तैयार नहीं है।
भारतीय एथलीटों के दल को संबोधित करते हुए केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि हमारे खिलाड़ियों ने मेहनत में कोई कमी नहीं छोड़ी है और अब की बार सौ पार करने का काम किया है, जो आज तक नहीं हुआ वो संभव कर दिखाया है। आज नया भारत नई सोच के साथ नए कीर्तिमान स्थापित करने निकला है।
प्रदेश में चुनाव के ऐलान के साथ ही आचार संहिता लागू हो गई और इसका सख्ती से पालन भी किया जा रहा है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने मीडिया को संबोधित करते हुए सभी राजनीतिक दलों से आचार संहिता का पालन करने की अपील की।
कोई भी मंत्री अपने गवर्नमेंट दौरे के साथ ELECTION दौरा कंबाइन नहीं करेगा और न गवर्नमेंट मशीनरी का उपयोग करेगा। गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट जिसमें एयरक्राफ्ट भी शामिल है उसका उपयोग नहीं करेगा। जो पब्लिक प्लेसेस हैं, मैदान हैं और इस तरह के स्थान हैं, उस पर किसी की मोनोपोली नहीं होगी, मतलब उसका सभी को समान रूप से उसका वितरण किया जाएगा। राज्य के खर्चे पे कोई भी विज्ञापन जारी नहीं किया जाएगा। मंत्री या कोई भी अथॉरिटी किसी प्रकार की, की स्वीकृति स्वेच्छा अनुदान जो होता है डिस्क्रिशनरी फंड से कोई भी स्वीकृति जारी नहीं करेंगे।
राज्य में निर्वाचन की अधिसूचना 21 अक्टूबर को जारी होगी और 30 अक्टूबर तक नामांकन पत्र जमा किए जा सकेंगे। आवेदनों की जाँच 31 अक्टूबर को होगी और 2 नवंबर को नाम वापसी के साथ ही प्रत्याशियों की अंतिम सूची जारी होगी। 17 नवंबर को राज्य में वोट डाले जाएँगे और 3 दिसंबर को मतों की गिनती होगी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि प्रदेश में चौंसठ हजार पाँच सौ तेईस मतदान केंद्रों पर मतदान होगा। शहरी क्षेत्र में सोलह हजार सात सौ तिरसठ और ग्रामीण क्षेत्र में सैंतालीस हजार सात सौ साठ मतदान केंद्र बनाए गए हैं। श्री राजन ने बताया कि मतदाता सूची के अंतिम प्रकाशन होने के बाद भी पात्र नागरिक अपना नाम मतदाता सूची में जुड़वा सकते हैं। नाम निर्देशन पत्र दाखिल करने की अंतिम तारीख के 10 दिन पहले तक नागरिकों से मतदाता सूची से नाम जोड़ने के लिए आवेदन किए जा सकते हैं।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार BULLETIN यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में चुनाव के ऐलान के साथ ही राजनीतिक दल अपने पक्ष में माहौल बनाने में जुट गए हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने आज शहडोल जिले के व्यवहारी में आम सभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने एक बार फिर जातिगत जनगणना पर जोर देते हुए कहा कि अगर प्रदेश में उनकी सरकार बनती है तो जातियों के आधार पर जनगणना कराएँगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की सरकार बनी तो तेंदूपत्ता संग्राहकों को चार हजार प्रति मानक बोरा की दर से भुगतान किया जाएगा। वहीं महिलाओं को हर महीने एक हजार पाँच सौ रुपये मिलेंगे। पाँच सौ रुपये की दर से गैस सिलेंडर और सौ यूनिट बिजली मुफ्त मिलेगी। श्री गांधी ने आरोप लगाया कि मध्यप्रदेश की बीजेपी सरकार स्वास्थ्य शिक्षा में भ्रष्टाचार किया है। बीजेपी ने राहुल गांधी पर पलटवार करते हुए सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखते हुए आरोप लगाया कि कमलनाथ सरकार के दौरान जनजातीय महिलाओं को पोषण मिलने वाला पोषण आहार भत्ता सरकार ने बंद कर दिया था। उधर पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने सीधी में चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने बीजेपी और कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने कहा है कि श्राद्ध पक्ष के बाद पार्टी प्रत्याशियों की पहली सूची जारी की जाएगी। वे आज शहडोल ज़िले के व्यौहारी में राहुल गांधी की सभा के बाद मीडिया को संबोधित कर रहे थे। उधर भाजपा के बाद आज कल बहुजन समाज पार्टी ने 26 उम्मीदवारों की तीसरी सूची जारी की। इसमें पथरिया से पार्टी की विधायक रामबाई को दोबारा टिकट दिया गया है। वहीं चित्रकूट में भाजपा छोड़कर बसपा में शामिल होने वाले सुभाष शर्मा पर भरोसा जताया है। जौरा सीट से पूर्व विधायक सोनेराम कुशवाहा, सबलगढ़ से सोनेराम धाकड़, भांडेर से राजू चौधरी, अंबाह से डॉक्टर रामवरण सिंह, खरगापुर से हृदयेश कुशवाहा, राजनगर सीट से घासीराम पटेल, छतरपुर सीट से डीलमणि सिंह, विजयपुरी से महेश कुशवाहा, बिजावर सीट से महेंद्र गुप्ता, मनगवा सीट से रामायण साकेत को प्रत्याशी बनाया गया है। विधानसभा निर्वाचन को ध्यान में रखते हुए अनूपपुर जिला प्रशासन द्वारा जिले के बॉर्डर एरिया में चेक पोस्ट स्थापित किए गए हैं, जहाँ प्रशासन के अमले द्वारा सघन व प्रभावी जाँच की कार्रवाई की जा रही है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि कार्यपालिक मजिस्ट्रेट के नेतृत्व वाली एफएसटी टीम रामनगर द्वारा चेकिंग के दौरान मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ राज्य की सीमा के रामनगर चेक पोस्ट में दो पहिया वाहन से दो अलग अलग लोगों से चार लाख पैंतीस हजार तीन सौ चालीस रुपए नगद राशि बरामद की गई है। आज विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस है। मानसिक स्वास्थ्य के बारे में जागरूकता बढ़ाने और सकारात्मक बदलाव को बढ़ावा देने के लिए यह हर साल 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस वर्ष का विषय है मानसिक स्वास्थ्य एक सार्वभौमिक मानव अधिकार। इसका उद्देश्य ज्ञान में सुधार करना और ऐसे कार्यों को आगे बढ़ाना है जो सार्वभौमिक मानव अधिकार के रूप में सभी के मानसिक स्वास्थ्य की रक्षा करें। प्रदेश में भी कई जगहों पर जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए गए। अब कुछ समाचार संक्षेप में। अशोकनगर में शासकीय उपक्रमों, सहकारी संस्थाओं आदि के वाहनों का उपयोग जन प्रतिनिधियों के लिए स्वतंत्र एवं निष्पक्ष निर्वाचन के उद्देश्य से पूर्णतः वर्जित किया गया है। छिंदवाड़ा कलेक्टर एवं जिला अधिकारी मनोज पुष्प और पुलिस अधीक्षक विनायक वर्मा द्वारा पुलिस बल के साथ तीन विधानसभा के अंतर्गत विभिन्न क्षेत्रों में फ्लैग मार्च किया गया। सतना ज़िले के निर्वाचन संचालन के सभी प्रकोष्ठों के नोडल अधिकारी और सहायक नोडल अधिकारियों की बैठक आज कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में जिला निर्वाचन अधिकारी अनुराग वर्मा की अध्यक्षता में आयोजित की गई। नीमच पुलिस अधीक्षक अमित कुमार तोलानी ने कहा है कि स्कूलों में जूडो जैसी कलाओं को प्राथमिकता दी जानी चाहिए ताकि बच्चों में आत्मविश्वास और आत्मरक्षा के भाव उत्पन्न हों। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने एशियाई खेलों में भाग लेने वाले खिलाड़ियों से की मुलाकात, कहा जो आज तक नहीं हुआ वो आपने संभव कर दिखाया। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने कहा आचार संहिता का सख्ती से होगा पालन। श्राद्ध पक्ष के बाद आएगी मध्य प्रदेश में कांग्रेस की पहली सूची और विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस पर प्रदेश में भी जागरूकता कार्यक्रम हुए, सकारात्मक बदलाव पर दिया गया जोर। इस BLETIN में इतना ही। नमस्कार।